हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। मैं डॉक्टर Anand Vyas फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत कर रहा हूं और आशा कर रहा हूं कि आप सभी एंजॉय कर रहे हैं और मेरे ये Antim Prahar सीरीज़ आपको हेल्प कर रही है। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्या इससे आपको हेल्प हो रही है, क्या आपको Antim Prahar के क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं, तो आ रहे हैं तो ज़रा बताइएगा। हाँ, तो सिक्स क्वेश्चन पे आ जाते हैं, performance measurement dimension, tools of performance measurement. अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको इंटरेस्टिंग है, परफॉर्मेंस मेजरमेंट की बात हो रही है, हम खड़े हैं subject supply chain and logistic management में, ये बात याद रखिएगा। यदि यहाँ पर अगर मैं खड़ा होता सब्जेक्ट एचआर के अंदर, एचआरएम के अंदर, तो ये परफॉर्मेंस मेजरमेंट इंप्लॉय के बारे में होती। तो जिस तरीके से यहाँ पर क्वेश्चन आएगा कि एक्सप्लेन द परफॉर्मेंस मेजरमेंट या परफॉर्मेंस मैनेजमेंट और उसके रिलेटेड हमको टूल्स बताने, तो हमको Supply Chain Management की परफॉर्मेंस मैनेजमेंट पर बात करनी है। एक कॉमन सेंस की बात है ना, आप सबको लगेगा सर ऐसा नहीं, बट दोनों में आंसर अलग अलग हो जाता है, दोनों का क्वेश्चन एक है। Explain the performance management and tools. तो अगर Supply Chain Management में करना है, क्योंकि हम उस सब्जेक्ट में खड़े हैं, अगर एचआरएम में होगा तो इधर का उधर मत कर देना, क्योंकि ओएम के साथ जो एचआर लेते हैं वो दोनों का आंसर एक ही लिखाते हैं। यहाँ पे भी इंप्लॉय वाला लिख देते हैं, यहाँ पे एम्प्लॉय वाला नहीं आएगा, यहाँ पर किसका आएगा, आपका Supply Chain Management का आएगा। तो परफॉर्मेंस मेजरमेंट के अंदर क्या है, कौन सी हम आ, कैसे मेजर कर सकते हैं Supply Chain को, यानी कि हमने कितने numbers of wholesaler, retailer, distributors, agent रखे, उसको कैसे मेजर करेंगे कि अच्छा किया कि नहीं किया। तो सबसे पहला उसको मेजर करने में हमारा जो होता कि हमारा कॉस्ट में कितनी एफिशिएंसी आ रही है, हम जो प्रोडक्ट पहुंचा पा रहे हैं उसमें हमको कितना लॉजिस्टिक में लग रहा है और कितना हमको एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन मिल पा रही है, टाइम में कितनी एफिशिएंसी आ रही है, क्वालिटी है, क्वालिटी का मतलब कहीं टूट फूट तो नहीं हो रहा है प्रोडक्ट की, कहीं लॉजिस्टिक डिपार्टमेंट प्रोडक्ट बराबर हैंडल कर रहा है, और हम कितने जो डेटा हमारे पास मिल रहा है कि कस्टमर की एक्चुअल डिमांड इतनी है और हमारे पास जो डेटा आ रहा है उसमें कितना मिसमैच कम हो रहा है, वो क्वालिटी ऑफ डेटा। और नेक्स्ट फ्लेक्सिबिलिटी, यदि ऑर्डर रिटर्न आता है तो क्या हाफ वे से ऑर्डर रिटर्न जा सकता है, नहीं जा सकता। यदि ऑर्डर बीच में बढ़ जाती है, डिमांड पुल हो जाती है, तो क्या हम ऑर्डर को बढ़ा सकते हैं, क्या Supply Chain हमको इतनी फ्लेक्सिबिलिटी देता है। यदि एक ट्रांसपोर्ट मीडियम खत्म हो जाए या बंद हो जाए, कोई ऐसा हो जाए कि धरना प्रदर्शन चल रहा है, ट्रेन हड़ताल में हो गई, तो क्या हम रोड के थ्रू जा सकते हैं, क्या हमारा Supply Chain नेटवर्क इतना स्ट्रांग है। तो ये फ्लेक्सिबिलिटी हमको मिल पा रही है कि नहीं मिल पा रही है। और नेक्स्ट इसमें हम कैसे अपडेट कर रहे हैं, कैसे टेक्नोलॉजिकल इंटीग्रेट कर रहे हैं, इनोवेशन का ये पार्ट हमको बताता है। तो हम परफॉर्मेंस को कैसे चेक करेंगे, हम चेक करेंगे कॉस्ट इफेक्टिव हो रहा है कि नहीं, टाइम इफेक्टिव हो रहा है कि नहीं, क्वालिटी इफेक्टिव हो रहा है कि नहीं, फ्लेक्सिबल तो है कि नहीं, एक्यूरेट डेटा मिल रहा है कि नहीं, और इनोवेशन में हेल्प हो रही नहीं। ये तो परफॉर्मेंस मेजरमेंट करने के पॉइंट्स हैं, लेकिन इसके टूल्स क्या हैं कि किन किन बेस पे, मतलब कैसे हम कर सकते हैं। पहला तो है की परफॉर्मेंस इंडिकेटर। की परफॉर्मेंस इंडिकेटर में हमने कुछ केपीआई बना दिए, लाइक like, हमने बना दिया कि इस बजट के अंदर जो Supply Chain पहुंचा दे वो बढ़िया, इस बजट में ना पहुंचाए वो बढ़िया नहीं, इस टाइम पीरियड में बना दे वो बढ़िया, इसमें नहीं पहुंचा पाए वो बढ़िया नहीं, तो की परफॉर्मेंस इंडिकेटर हो गए। सेकंड आता है balance score card. Balance score card एक टेक्निक होता है जब हम किसी की परफॉर्मेंस चेक कर रहे होते हैं, जिसमें वेरियस पॉइंट के अंदर हम वेट देते हैं कि टाइम का वेट फाइव है, क्वालिटी का वेट सेवन है, ऑर्डर हैंडलिंग का जो वेट है वो फाइव है, तो ये उसके अकॉर्डिंग हम उसको मार्किंग देते हैं और पॉइंट आउट देते हैं। जैसे की परफॉर्मेंस इंडिकेटर में बेंच मार्किंग यानी पिछली बार आपने छः दिन में माल पहुंचाया था तो इस बार अगर आप पाँच दिन में पहुंचाओगे तो बढ़िया, और उससे अपन कंपेयर कर रहे होते। तो benchmarking is the tool where we can compare our history to the current data. तो बेसिकली चेन में, Supply Chain Management में जो परफॉर्मेंस का एक मेजरमेंट का टूल है वो बेंचमार्किंग भी है, या किसी आइडियल सिचुएशन में किसी और थर्ड पार्टी ने इतने दिन में माल पहुंचा दिया और इतने नंबर ऑफ डिस्ट्रीब्यूटर वहां पर इनफ है तो हमारे लिए भी इनफ रहेंगे। और Supply Chain को एनालिसिस करके भी हम ये आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि पिछले साल, इस साल, पिछले साल इतना खर्चा हुआ था और इतने प्रोडक्ट पहुंचे थे, इस साल इतना खर्चा हुआ और इतने प्रोडक्ट पहुंचे, कहाँ वेरियंस आ रहा है, अगर कम हो रहा है तो बढ़िया, ज़्यादा हो रहा है तो गलत बात है। और फिर परफॉर्मेंस डैशबोर्ड, इन सबको एक साथ जगह लिख देना और एक तरीके से इसका ब्लूप्रिंट बना देना, चार्ट पाई चार्ट ग्राफ के मदद से हेल्प कर देना, परफॉर्मेंस डैशबोर्ड ही होता है। और जिसके अंदर हम नंबर ऑफ यूनिट्स डिलीवर या number of units procure, number of unit return with this cost per unit cost निकालते हैं, उसको परफॉर्मेंस डैशबोर्ड बोलते हैं। I hope सारे पॉइंट्स आपको क्लियर हो गए हैं। टूल्स हैं बेसिकली किन किन से हम परफॉर्मेंस चेक कर सकते हैं। देखो मार्कशीट बनाते हैं जिसको बैलेंस स्कोर कार्ड बोलते हैं, की परफॉर्मेंस इंडिकेटर जो हमारे क्लास टेस्ट होते हैं, ठीक है, बेंचमार्किंग जो शर्मा जी के लड़का नंबर लाया है, Supply Chain एनालिटिक्स जो समाज कह रहा है, ठीक है, और परफॉर्मेंस डैशबोर्ड क्या है जो मतलब हिस्ट्री में लिखा हुआ है कि ऐसा ऐसा होना चाहिए, या दैनिक दिनचर्या की एक्टिविटी में जो पिताजी को लगता है कि बेटा हमारा बड़ा नाम रोशन करेगा, तो यही है ना, बेटा या बेटी सब नाम रोशन करने में ही लगे हैं आजकल तो, ठीक है। तो Supply Chain Management, ये बात आपको समझ में आ गई। ये की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स के टूल्स हैं, मतलब ये टूल्स क्या कैटेगरी में आता है, और इसको मेजरमेंट करने के लिए अपन ने टाइम, क्वालिटी, स्पीड और कॉस्ट इफिशिएंसी वो पॉइंट ऑलरेडी कवर कर लिए हैं। I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। थोड़ी सी स्पीड मेरी फास्ट है क्योंकि एग्जाम हमारे काफ़ी नज़दीक है। तो मस्त रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और मेरे साथ भी जुड़े रहिए। जय हिंद।